सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good. और एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। गाइस, लास्ट की वीडियो में हमने कॉर्पोरेट अकाउंटिंग वाली यूनिट को कंप्लीट रिवाइज किया था। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं बिजनेस मैनेजमेंट की जो हमारी यूनिट है उसको रिवाइज करेंगे। बेसिकली ये कंप्लीटली आपकी थ्योरेटिकल यूनिट है और इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ तो आपको रोट लर्निंग करनी पड़ेगी, बट कुछ क्वेश्चन, मैक्सिमम क्वेश्चन मैं आपको समझाऊंगा, आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए, आज का कुछ हमारे साथ नए लोग भी जुड़े हुए हैं, उनको मैं बता दूं कि हम ऑलरेडी ये 9 से 10 यूनिट की हम रिवीजन कर चुके हैं। उसकी सारी वीडियोज आपको चैनल पे मिल जाएंगी। प्लेलिस्ट मैंने अलग से बना दी उसके लिए, और साथ ही 20 प्लस वीडियोज़ जो हैं हमारी MCQ सीरीज़ की वीडियो भी चैनल पे हैं। और उसके अलावा आपको अगर कोई लेक्चर पर्टिकुलर जो लेक्चर्स हैं वो चाहिए तो लेक्चर्स की वीडियो भी हमने सारी जो हैं वो यूट्यूब पर डाले हुए हैं, सभी फ्री ऑफ कॉस्ट आप एक्सेस कर सकते हैं। उसका सारा का मैं लिंक दे दूँगा आपको, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, ये पीपीटी जबकि मैं टेलीग्राम चैनल पे ही डालूंगा, तो उसका लिंक भी आपको साथ में मिल जाएगा प्लेलिस्ट के लिंक के साथ में। कोई क्वेरी है आपकी तो व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को एंड तक देखना और कुछ बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन इसमें हैं। सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन में रिपीट हुए क्वेश्चन हैं और इस कंटेंट को छांट छांट के क्वेश्चंस को बनाया गया है। ऐसा नहीं है कोई रिपीट सारे क्वेश्चन एक साथ ले लिए गए, ऐसा नहीं है। क्वेश्चंस को बहुत बारीकी से ढूंढ ढूंढ के अकॉर्डिंग टू your syllabus तैयार किया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है। पीटर, अब ये आपका है the practice of the management book किसने लिखी थी, तो इसका सही आंसर आपको बताना है। ऑप्शन आपके यहाँ पीटर एफ ड्रकर है, टेरी है, जॉर्ज, जॉर्ज आर टेरी इनका नाम है, लुइस एलन है या हेनरी फेयोल है। तो आपका सही आंसर इसमें बनता है ऑप्शन नंबर ए, जो आपके पीटर एफ ड्रकर हैं, ये इसके इन्होंने ये बुक को लिखा था। Practice of management is written by Peter F Drucker, right. Peter F Drucker one of the most widely known as influential thinkers on the management, ठीक है। कभी क्वेश्चन अगर एग्जामिनेशन में आ गया most influential thinkers of management, तो उसमें भी आपको पीटर एफ ड्रकर ही यहाँ पर राइट करना पड़ेगा। Whose work continues to be used by managers worldwide, तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the first man who advocate the view that the management should and can be taught is. यहाँ पे बोला गया है एक ऐसा व्यू, ठीक है ना, एक ऐसी जिसको हम थ्योरी बोल सकते हैं बेसिकली, जिसके अंदर ये कहा गया कि management should be, management should and can be taught, यानी कि ये क्या किया जाना चाहिए, आपको पढ़ाया जाना चाहिए बेसिकली मैनेजमेंट, तो और ये आपका होना चाहिए और किया जा सकता है बेसिकली, ये दोनों चीज़ें बोली गई हैं। ये किसने यहाँ पे बोली है? आपको ऑप्शन दिए गए हैं, हारोल्ड कून्स ने बोले हैं, टेरी ने बोले हैं, लुइस एलन ने बोले हैं या हेनरी फेयोल ने बोले हैं। तो आपके जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, हेनरी फेयोल ने इसको बोला था और उसकी एक्सप्लेनेशन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं, right. Option number D will be right answer. Next question है Luther Gulick classifies the functions of management. अब यहाँ पे अलग-अलग एक, अ, जो फंक्शंस होते हैं मैनेजमेंट के, उनको यहाँ पे क्लासीफाई किया था लूथर गुलिक ने बेसिकली। तो उसको क्या यहाँ पे कहा गया था, तो ऑप्शंस आपके पास हैं, तो इसको कहा जाता है, मैं सीधे सीधे आंसर बता देता हूँ, इसको कहा जाता है पोस्ट कॉर्ब। जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका सही है, P O S D C O R B. क्या है ये पोस्ट कॉर्ब, इसको देखिए यहाँ पे पी फॉर आपका है प्लानिंग, ओ फॉर आपका ऑर्गेनाइजिंग, एस फॉर आपका staffing, D for directing, coordinating, reporting and budgeting. ठीक है ना, ये पोस्ट कॉर्ब पूरा बनता है जिसके अंदर ये मैनेजमेंट के बेसिकली फंक्शंस हैं। इनको यहाँ पे एक जो वर्ड है उसमें डिस्क्राइब किया गया था, किसके द्वारा, लूथर गलिक के द्वारा, राइट। तो चलिए next question, the era of the scientific management. यहाँ पे पूछा गया है एरा कौन सा था साइंटिफिक मैनेजमेंट का। कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस भी निकल आते हैं एग्जामिनेशन में। 1880 से 1930 के बीच, 1880 टू 1931, 1880 टू 1932, 1880 टू 1933। तो ऑप्शन नंबर ए इस केस में सही बनता है। जो आपका साइंटिफिक मैनेजमेंट का एरा बेसिकली बोला जाता है वो आपका होता है 1880 से 1930 के बीच का। The classical school of management thought and thinkers emerged from 1889 to 1930. It was result of the un-, unprecedented growth during industrial revolution. ठीक है ना, ये बात यहाँ। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है pioneer of the human relations. Human relations को किसने डेवलप किया था यहाँ पे? ये था मैरी पार्केट थे, ली-, लिलियन गिलबर्ट थे, ये आपके हेनरी फेयोल थे, एल्टन मायो थे। तो ये आपके थे Elton Mayo. Option number D इस केस में सही बनता है। जो आपके ह्यूमन रिलेशंस को था यहाँ पे इनको डेवलप करने का जो श्रेय जाता है वो आपका एल्टन मायो को जाता है। Elton Mayo is considered the founder of the human relation theory. ठीक है, ह्यूमन रिलेशन थ्योरी किसने लिखी ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो एल्टन मायो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन आर। यहाँ पे बोला गया है दो चीज़ें होती हैं, एक मैनेजमेंट एक एडमिनिस्ट्रेशन, दोनों क्या सेम है, डिफरेंट हैं, partly same and partly different हैं, सेम एंड डिफरेंट हैं। तो ये कुछ कुछ लेवल पे कुछ जो फंक्शंस हैं उसमें सेम काम करते हैं, जबकि ये कुछ, अ, अदर चीज़ों में ये डिफरेंट होते हैं। इसकी एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है, administration is concern with the laying down of the basic objectives and broad policies of an organisation. यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन का जो बेसिक सा काम होता है, जो सबसे पहले जो काम आता है वो ये होता है कि उनको ऑब्जेक्टिव सेट करने होते हैं अपने बिजनेस के लिए। क्या यहाँ पे ऑब्जेक्टिव होंगे, क्या पॉलिसीज यहाँ पे रहने वाली हैं, ये काम हमारे पास एडमिनिस्ट्रेशन का होता है। जबकि मैनेजमेंट होता है, ये कंसर्न होता है किससे, performing various function such as planning, coordinating, controlling, ये सब काम कौन करता है हमारा, इनको परफॉर्म करना काम होता है मैनेजमेंट का, राइट। एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट आपका समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्प्रिट डिकॉप्स मीन्स, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्प्रिट डिकॉप्स का क्या मतलब होता है? यूनियन इज स्ट्रेंथ है, service is our motto, buyer beware, product is our strength. तो इसका सही आंसर है आपका यूनियन इज स्ट्रेंथ। ये आपके क्या, ये इसका मतलब होता है स्प्रिट डिकॉप्स का मतलब कि आपके जो यूनिटी है उसमें यहाँ पे स्ट्रेंथ होती है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, This principle says that the manager should create a team spirit within the various employees or various groups in an organization. All the employees should work as a team towards achievement of the organization goal. इसी को बोला जाता है हमारा क्या, स्प्रिट डिकॉप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है Henri Fayol laid down. Henri Fayol ने यहाँ पे कितने प्रिंसिपल्स दिए थे वो आपसे पूछा गया है, ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन या, अ, फोर्टीन। तो यहाँ पे आपको ये दो सेम, अच्छा टेक्निक्स, सॉरी ये फोर्टीन टेक्निक्स हैं, ये फोर्टीन प्रिंसिपल हैं। तो जो हेनरी फेयोल थे उन्होंने यहाँ पे फोर्टीन प्रिंसिपल्स दिए थे। जो स्प्रिट द कॉप्स है ये उन्हीं प्रिंसिपल्स जो फोर्टीन प्रिंसिपल्स हैं उनमें से ही एक प्रिंसिपल था। तो ऑप्शन नंबर सी इस केस में सही बनता है। क्या क्या थे आपके वो फोर्टीन प्रिंसिपल्स, देखिए यहाँ पे लिखा है, पहला division of work and authority, दूसरा, अ, डिवीजन ऑफ वर्क, दूसरा अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, तीसरा डिसिप्लिन का, चौथा unity of command, unity of direction, subordination of individual interest, remuneration, the degree of centralisation, scalar chain, order, equity, stability of tenure of personnel, initiative and esprit de corps. ठीक है, तो ये फोर्टीन प्रिंसिपल्स हैं जो हमके हेनरी फेयोल ने यहाँ पे दिए थे। एफ डब्ल्यू टेलर हमारे किससे एसोसिएटेड हैं ये आपसे पूछा गया है, किससे संबंधित है ये आपसे पूछा गया है। एफ डब्ल्यू टेलर्स का साइंटिफिक मैनेजमेंट से, फ्यूचर मैनेजमेंट से, मॉडर्न मैनेजमेंट या प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। ये हमारे थे साइंटिफिक मैनेजमेंट से रिलेटेड थे हमारे F W Taylor. F W Taylor is associated with specific management. In this the he propose that the optimising the simplifying jobs productivity would increase. ठीक है, ये इन्होंने बोला था। ऑप्शन नंबर ए सही बनेगा। Dash function is regarded as the essence of management. यहाँ पे देखिए ये सारे जो हैं ये आपके फंक्शंस हैं मैनेजमेंट के, बट एक ऐसा फंक्शन है जिसको एसेंस बोला जाता है बेसिकली, जिसके बिना ये सारे फंक्शंस बेकार हो जाते हैं। तो वो कौन सा फंक्शन है? ये आपका फंक्शन होता है कोऑर्डिनेशन का फंक्शन, जिसको ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पे लिखा गया। देखिए कोऑर्डिनेशन का क्या मतलब होता है? कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है एक डिपार्टमेंट या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है ना, उसको कोऑर्डिनेशन बोलते हैं। यानी कि जो भी आदान प्रदान होता है, चाहे आपका इन्फॉर्मेशन है, चाहे आपका डेटा है, चाहे आपका अदर चीज़ें हैं, तो उसमें जो भी यहाँ पे, अ, एक दूसरे के काम में जो मदद होती है उससे, उसको हम बोलते हैं कोऑर्डिनेशन। ठीक है ना। और कोऑर्डिनेशन ही ऐसी चीज़ है जो हमारे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स को, अलग-अलग जो हमारे फंक्शंस हैं उनको एक जो बांधे रखती है एक सूत्र में, जिसको हम बोलते हैं। तो ऑर्गेनाइजिंग भी हमारा क्या है, एक, अ, कोऑर्डिनेशन से ही हमारी ऑर्गेनाइजिंग भी हो सकती है, स्टाफिंग भी हो सकती है। ठीक है ना। तो ये केस में आपका इसेंशियल जो है वो है option number C coordination.
Coordination function is regarded as the essence of the management. The meaning of sentence implies coordination affects all the functions of the management. यानी कि जो coordination है वो हमारे जो other functions हैं management के उन सभी को यहाँ पे इफेक्ट करता है। In other words, coordination affect planning, organizing, staffing, directing, communication, leading, motivating and controlling, ये सभी को इफेक्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Henri Fayol was a French. अब हेनरी फेयोल क्या थे? इंडस्ट्रियलिस्ट थे, राइटर थे, मैनेजर थे या एक्टर थे? तो ये आपके इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे ये आपके। इनके केस में ये आपके माइनिंग इंजीनियर बेसिकली थे, ठीक है ना। Henri Fayol was a French industrialist. Henri Fayol was a French mining engineer, mining executive, author and director of the mines who developed general theory of business administration that is often called Fayolism, ठीक है। तो ये फेयोलिज्म भी बोला जाता है basically. Next question, control system of an organisation has no influence over the. यहाँ पे बोला गया है कंट्रोल सिस्टम जो आपका ऑर्गेनाइजेशन का होता है उसका किस पे इन्फ्लुएंस नहीं होता है, इंटरनल इन्वायरमेंट पे, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट पे, कस्टमर्स पे, गवर्नमेंट पे। तो ये आपका एक्सटर्नल इन्वायरमेंट पे इसका इन्फ्लुएंस नहीं होता है, क्योंकि कंट्रोल का क्या मतलब है बेसिकली हमारे जो बिजनेस के अंदर चीज़ें हो रही हैं, जो हमारे फंक्शंस हैं, जो हमारे पॉलिसीज़ हैं, जो हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनको यहाँ पे कंट्रोल करना हमारा इंटरनल कंट्रोल का पार्ट होता है और इसमें इसमें इफेक्ट पड़ता है जो हमारे कंट्रोल सिस्टम का होता है। एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के अंदर हमारे क्या क्या चीज़ें आती हैं? एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में हमारे पॉलिटिकल टर्म्स आ जाते हैं, गवर्नमेंट आ जाती है, हमारे सप्लायर्स आ जाते हैं, हमारे जो कॉम्पिटिटर होते हैं वो हमारे आ जाते हैं। तो ये सब चीज़ें हमारे एक्सटर्नल इन्वायरमेंट का पार्ट होते हैं। इस तरह से आपका जो ऑप्शन नंबर बी है उस केस में सही बनेगा, external environment. Next question, the chain of the command from the highest authority to the lowest level in the organisation is. यहाँ पे बोला गया है एक ऐसी चेन ऑफ कमांड होती है जिसके अंदर जो अथॉरिटी होती है ना वो हाईएस्ट लेवल से लोएस्ट लेवल की तरफ आती है। जैसे ये आपका हाईएस्ट लेवल है, यहाँ से आपके लोएस्ट लेवल तक आती है, ठीक है ना। ये इस तरह से चेन ऑफ कमांड, यानी कि कमांड आती है मतलब ऑर्डर्स जो हैं वो यहाँ पे आते हैं। इसको क्या बोलते हैं हमारे यूनिटी ऑफ डायरेक्शन बोलते हैं, यूनिटी ऑफ कमांड बोलते हैं, सेंट्रलाइजेशन बोलते हैं, स्केलर चेन बोलते हैं। देखिए इसको बोलते हैं scalar chain. Unity of direction, unity of command, ये क्या होते हैं, सेंट्रलाइजेशन क्या होता है, ये मैं अभी समझा नहीं रहा हूँ, इसके क्वेश्चंस मैंने बेसिकली यहाँ पर डाले हुए हैं, आगे अभी आपको समझ में आ जाएगा। स्केलर चेन इसको बोलते हैं और यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं क्या है इसका मतलब। Scalar chain is the formal link of authority which moves from highest to lowest rank in straight line. यहाँ पे बोला गया है ये आपका एक फॉर्मल नेचर का होता है, ठीक है ना। इनफॉर्मल और फॉर्मल क्या होता है आपको पता होगा। इनफॉर्मल बेसिकली जिसको ग्रेप वाइन भी हम बोल देते हैं, इसमें कहीं से भी कोई भी कम्युनिकेशन करता है, कोई भी कुछ भी ऑर्डर देता है। बट जो फॉर्मल होता है उसमें एक हायरार्की बनी हुई होती है, चाहे वो अपवर्ड हो या वो डाउनवर्ड हो, ठीक है ना। जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जो अकाउंटेबिलिटी होती है, वो डाउनवर्ड से अपवर्ड की तरफ जाती है, बट जो आपके ऑर्डर्स होते हैं वो आपके अपर लेवल से डाउनवर्ड की तरफ को आते हैं, ठीक है।
ऑप्शन नंबर डी इस केस में सही बनेगा। Next question, general and industrial management was written by, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। General, general and industrial management ये बुक किसने लिखी थी ये आपसे पूछा गया है। इसका जो सही आंसर है वो डी ऑप्शन है, हेनरी फेयोल ने लिखी थी, क्योंकि ये खुद भी आप क्या थे, एक माइनिंग इंजीनियर्स थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इन, इन्होंने भी यहाँ पे ये बुक रिटर्न की थी। Study of the movement of both the workers and the machine to eliminate wasteful movement, यहाँ पे बोला गया है स्टडी की जाती है जब भी हमारे किस चीज़ की, वर्कर्स की और मशीन की, दोनों की यहाँ पे स्टडी की जाएगी। किस चीज़ के लिए, कि ताकि हम जो हमारे वेस्ट होने वाली है, जो हमारे फालतू के वेस्ट होते हैं उनको कंट्रोल कर सकें, उनको एलिमिनेट कर सकें। तो इस स्टडी को क्या बोलते हैं, फटीग स्टडी बोलते हैं, टाइम स्टडी बोलते हैं, मोशन स्टडी बोलते हैं या वर्क स्टडी बोलते हैं। इसको हमारा बोला जाता है मोशन स्टडी। जब भी हम दोनों जो मशीन से हैं और वर्कर हैं दोनों को साथ में यहाँ पे स्टडी करते हैं तो ये हमारा क्या होता है, मोशन स्टडी का पार्ट होता है। इसकी एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पे देख सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है Henri Fayol concentrated on. Henri Fayol आपके किस किसमें कंसंट्रेट किया था इन्होंने, किस पे कंसंट्रेट किया था इन्होंने, टॉप मैनेजमेंट पे था, लोअर लेवल मैनेजमेंट पे था, मिडिल लेवल मैनेजमेंट पे था या वर्कर पे था। तो इनका जो कंसंट्रेशन था वो आपके टॉप लेवल मैनेजमेंट पे था। इनका यही कहना था कि जो हमारा टॉप लेवल मैनेजमेंट है वहाँ पे पहले सुधार होना ज़रूरी है, यानी कि सबॉर्डिनेट तो काम करते ही हैं बट जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है उस पर हमें रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, वो जो कार्य प्रणाली है उसको सुधारने की ज़रूरत है। तो हेनरी फेयोल का ये टॉप मैनेजमेंट से कंसंट्रेशन यहाँ पे रहता था, जिसको बेसिकली एग्जीक्यूटिव बोर्ड भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है contingent plan to meet environmental pressure is. Contingent basically आपको होता क्या, मैंने पहले भी आपको बताया है, कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी का जब केस आया था तब हमने डिस्कस किया था, किसी इवेंट के हैपनिंग पे जो चीज़ अराइज होती है वो उसको बोलते हैं कॉन्टिजेंट, ठीक है ना। जैसे कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी मतलब फ्यूचर में ऐसा कोई चीज़ हो गई उससे हमारी अगर लाइबिलिटी अराइज हो गई तो वो हमारी कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी होती है। अभी वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, अभी लाइबिलिटी नहीं बनी है, बट कुछ इवेंट ऐसे होते हैं जो हैपन हो जाते हैं उसके बाद वो लाइबिलिटी अराइज होती है। तो contingent plan to meet environmental pressure, इसका क्या मतलब है, ऑब्जेक्टिव से है, स्ट्रेटेजीज से है, पॉलिसीज है, रूल्स है। बेसिकली इसको सीधे आप रिलेट कीजिए फ्यूचर के साथ में, क्योंकि ये फ्यूचर में होने वाली एक्टिविटी है, क्योंकि कॉन्टिजेंट जहाँ पे आ गया तो इवेंट के अकरिंग पे ये अराइज होगी। इसका क्या मतलब है, स्ट्रेटेजी से इसका मतलब है, क्योंकि ये बी वाला ऑप्शन ना ये फ्यूचर के लिए यूज होता है स्ट्रेटेजी, क्योंकि हम स्ट्रेटेजी बनाते हैं तो भविष्य के लिए बनाते हैं ना, ऐसा तो नहीं है। ऑब्जेक्टिव हमारे पहले ही सेट होते हैं, ये तो आपके प्री डिटरमाइंड होते हैं। पॉलिसीज आपके कंपनी में बन जाते हैं ये, और वो ये लागू भी उसी समय किए जाते हैं, रूल्स भी आपके सेम होते हैं। तो ये स्ट्रेटेजी जो है ये आपके फ्यूचर में इंप्लीमेंट की जाएगी, that's why option B इस केस में सही बनेगा। इसकी एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, यहाँ पे सारा सब कुछ लिखा हुआ है अच्छे से, right. Next question, every subordinate should receive orders from and be accountable to only one supplier, sorry supervisor, superior या सुपरवाइजर भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि आपके जो है एक तरह से सब, जब ऐसी कंडीशंस होती है जिस समय क्या सबॉर्डिनेट आपका क्या करता है, ऑर्डर्स सिर्फ एक ही से रिसीव करेगा, ऐसा नहीं है आपके पास बहुत सारे सबॉर्डिनेट हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक ये आपका क्या है, सुपीरियर है, और इसके पास क्या है, अलग-अलग यहाँ पे ये आपके सबॉर्डिनेट हो गए, ठीक है, ये आपके सबॉर्डिनेट हैं। तो इस केस में क्या बोला जाएगा, जैसे एक ही से यहाँ पे ऑर्डर मिलने चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपके दो तीन किसी और से ऑर्डर ले रहे हैं, दो तीन सबॉर्डिनेट किसी और से ऑर्डर ले रहे हैं, तो इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए, एक ही होना चाहिए आपके पास सुपीरियर जो आपकी ऑर्डर देगा और जो आपके सभी मानेंगे जिस ऑर्डर को। तो इसको क्या बोलते हैं, unity of direction, unity of command, centralisation बोलते हैं, स्केलर चेन बोलते हैं। ये आपका होता है यूनिटी ऑफ कमांड, यानी कि कमांड जो आपको मिल रही है, जो ऑर्डर्स मिल रहे हैं, वो सिर्फ एक आदमी से मिलने चाहिए, तभी आपको क्या है यहाँ पे कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होगा ना। जो साइंटिफिक जो प्रिंसिपल्स दिए गए थे हेनरी फेयोल के द्वारा, उसमें ये बात भी कही गई थी ना, ये वाली जो यूनिटी ऑफ कमांड की बात भी यहाँ पे की गई थी कि कमांड जो है वो एक ही व्यक्ति से जो रिस्पॉन्सिबल है उस चीज़ के लिए, उसी से यहाँ पे मिलने चाहिए, तो उस केस में ज़्यादा इफेक्टिवली यहाँ पे काम हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस केस में सही बनता है और इसको पढ़ भी सकते हैं आप। This principle state that each subordinate should receive orders and be accountable to one and only one supervisor superior. If an employee receives the orders from more than one superior, it is likely to create confusion and conflict. ये बात यहाँ पे बोली गई थी, अगर एक से ज़्यादा से अगर लेना है ऑर्डर्स तो उस केस में कॉन्फ्लिक्ट भी हो सकता है, कन्फ्यूजन भी हो सकता है, क्योंकि एक कुछ और काम बता रहा है, दूसरा कुछ और काम बता रहा है, तो वो किसका जो काम करेगा, अगर एक का काम छोड़ दिया तो दूसरा नाराज़ हो जाएगा। तो इस केस में बोला गया एक ही यूनिटी होनी चाहिए जो आपके हैं कमांड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a statement of the expected results expressed in the numeric terms for a definite period of time in the future is known as. यहाँ पे बोला गया है जब भी एक ऐसा स्टेटमेंट बनाया जाता है जो भविष्य के लिए बनाया जाएगा और जिसको एक्सप्रेस किया जाता है आपके जो न्यूमेरिक टर्म्स में, और ये सिर्फ एक डेफिनेट पीरियड के लिए बनाया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्टिव होता है, स्ट्रेटेजीज होता है, प्रोसीजर होता है या बजट होता है। तो ये आपका होता है बजट का फॉर्म, क्योंकि बात की गई है आपके स्टेटमेंट की और साथ में न्यूमेरिक की, ठीक है, न्यूमेरिकल टर्म्स की। तो बजट हमारा क्या होता है, जो स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए हम एक बजट तैयार, एक एस्टिमेट तैयार करते हैं न्यूमेरिक फॉर्म में, उसको बजट बोला जाता है। यानी कि यहाँ पे हमारा कितना खर्चा होगा, ठीक है ना, खर्चे का बेसिकली जो बजट बनाया जाता है, जो एस्टिमेट तैयार किया जाता है, उसको बजट बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव तो हमारे बेसिकली जो गोल हैं, जो गोल को अचीव करना है वो हमारे ऑब्जेक्टिव हो गए। स्ट्रेटजीज हो गया, उसको जो गोल को अचीव करने के लिए जो हमारी रूपरेखा बनेगी, जो हमारी स्ट्रेटजी बन रही वो हो गई। प्रोसीजर जो उस चीज़ को फॉलो करने के लिए जो एक निश्चित हमारा फॉर्मल रूप में जो फॉर्मल चेन बनेगी उसको प्रोसीजर बोला जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस केस में सही बन जाता है।
The principle seeks to ensure unity of action. अब यहाँ पे यूनिटी ऑफ एक्शन की बात करी गई है। कौन सा प्रिंसिपल्स आपका इंश्योर करता है unity of action? Unity of direction, unity of command, centralisation या स्केलर चेन। तो बेसिकली ये आपका होता है सेंट्रलाइजेशन का पार्ट, क्योंकि इस केस में क्या किया जाता है कि यूनिटी होती है। सेंट्रलाइजेशन का बेसिकली क्या मतलब है यहाँ पे पढ़ सकते हैं आप। The principle provide that there should be only one leader and one plan for series of activities seeking the accomplishment of the same objective. Objective. यहाँ पे बोला गया है कि जो आपके, अ, सेंट्रलाइजेशन में क्या होता है ना, सेंट्रलाइजेशन के केस में आपका जो काम होता है वो भी आपका एक ही यूनिट पे होता है, साथ ही जो कमांड आपको मिलेगी वो भी आपको एक ही सुपीरियर से यहाँ पे मिलती है। बट डिसेंट्रलाइजेशन के कंडीशंस में यहाँ पे अलग-अलग यूनिट बना दिए जाते हैं, अलग-अलग आपके, अ, जो हेड होते हैं, हेड के, अ, वो भी हेड भी यहाँ पे नियुक्त किए जाते हैं अकॉर्डिंग टू, अ, यूनिट। तो इस केस में ये डिसेंट्रलाइजेशन हो जाता है। बट इस केस में बोला गया था आपके कि इंश्योर करता है यूनिटी ऑफ एक्शन को, तो ये सेंट्रलाइजेशन की स्थिति बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश इज द हार्मोनाइजिंग और synchronising of individual efforts with the purpose of achieving group goal. यहाँ पे बोला गया है जो आपके हार्मोनाइजिंग से रिलेटेड है और सिंक्रोनाइजिंग से रिलेटेड है इंडिविजुअल एफर्ट से, जो कि आपके अचीव ग्रुप, ग्रुप गोल को अचीव करने के लिए बेसिकली होता है। तो उसको क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन बोलेंगे, कंट्रोल बोलते हैं, डिसीजन मेकिंग बोलते हैं या डेलीगेशन बोलते हैं। तो इस केस में जो आंसर है वो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, कोऑर्डिनेशन। क्योंकि कोऑर्डिनेशन का क्या मतलब है, कोऑर्डिनेट करना, यानी कि सेम चीज़ें हैं जो एक जैसे ग्रुप है, ग्रुप क्या कर रहा है वो आपके एक कॉमन गोल को अचीव करने के लिए फॉर्म किया गया है, तो उस गोल के अंदर कोऑर्डिनेट, एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करना वो हमारा क्या है, हार्मोनाइजिंग और सिंक्रो-, सिंक्रोनाइजिंग होता है। और ये हर एक इंडिविजुअल का पर्सनल एफर्ट्स यहाँ पे देखा जाता है और इसी के लिए यहाँ पे सभी के, अ, पर्सनल एफर्ट्स को एक तरह से कंसोलिडेट करके हमारे पास निकल के आता है जो ग्रुप के गोल्स हैं उनको अचीव करने का प्लान, इसी को हमारा कोऑर्डिनेशन बोला जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका सही बनेगा इस केस में। यहाँ पे देखिए, coordination in the orderly arrangement of the group efforts to provide unity of action in pursuit of the common purpose. ठीक है, dash is an obligation to perform certain functions and achieve certain result. यहाँ पे बोला गया है कि क्या आपका ऑब्लिगेशन, अ, टू, कौन सा आपकी जो यहाँ पे ये अलग-अलग आपको क्या दिए हैं, स्टेप्स दिए गए हैं आपके, बेसिकली ये फंक्शन है। तो obligation to perform certain function, यानी कि कुछ जो ऑब्लिगेशन होती है, कुछ स्पेसिफिक जो फंक्शंस हैं उनको परफॉर्म करने की और सर्टेन रिजल्ट को यहाँ पे मीटअप करने की। तो कौन सा है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, डिसेंट्रलाइजेशन है, सेंट्रलाइजेशन है या डेलीगेशन है। तो इस केस में आपका जो आंसर बनता है वो ऑप्शन नंबर ए सही बनता है, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब क्या होता है, आपकी जो ऑब्लिगेशन है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाती है। जैसे आपको किसी काम को करने के लिए, जैसे आप मार्केट गए, आपको घर से बोला गया कि आप ये पाँच किलो चीनी लेके आओ, तो वो आपकी क्या हो गई, रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई, और वो आपके लिए खुद के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए ऑब्लिगेशन बन गई है कि हाँ मुझे पाँच किलो चीनी घर पे लेके जानी है मार्केट से। तो इस केस में ये क्या है, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, piece rate system is contributed by. अब पीस रेट सिस्टम किसने दिया था ये आपसे पूछा गया है, तो ये इसका सही आंसर जो है वो है आपका टेलर। इसका ट्रिक बता देता हूँ कैसे याद करोगे। देखिए टेलर के पास आप जाते हो ना तो क्या दे, क्या कराने, कपड़े सिलने के लिए जाते हो, वो क्या करता है जब कपड़े का नाप ले लेता है उसके बाद वो क्या करता है अलग अलग पीस में कपड़ों को काट देता है। बस ऐसे ही आप याद कर सकते हैं इसको। पीस रेट सिस्टम किसने दिया, एफ डब्ल्यू टेलर के द्वारा दिया गया, जिनको क्या बोलते हैं, फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट भी बोला जाता है। The underlying principle of the this system to penalize a slow market by slow worker by paying him low piece rate for low production and to reward an efficient worker by giving him a higher piece rate for higher production. तो इन्होंने क्या बात करी थी अपने पीस रेट सिस्टम में कि जो लो वर्कर है, ठीक है ना, उसको लो ही जो इंसेंटिव है वो यहाँ पे दिया जाए, बट जो हायर इफिशियंसी वाला वर्कर है जो काम करने में अच्छा है तो उसको मोटिवेट करने के लिए उसको हायर पीस रेट से यहाँ पे इंसेंटिव दिया जाना चाहिए, ये यहाँ पे बोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an identified group of people contributing their efforts towards the attainment of the goals is called. यहाँ पे बोला गया है जो आपका एक आइडेंटिफाइड ग्रुप ऑफ पीपल होता है, आइडेंटिफाइड मतलब जो आपका एक तरह से फिक्स ग्रुप है, ऐसा नहीं कि जैसे मैंने एग्जाम्पल पहले भी आपको दिया था, आपको दिया था बस अड्डे का एग्जाम्पल, जैसे आप बस स्टेशन में जाते हो भीड़ तो वहाँ पे भी होती है, तो क्या आप बोल दोगे ये ग्रुप है, तो ग्रुप हम नहीं बोल सकते, उसको भीड़ ही हम बोल सकते हैं। ग्रुप का ये मतलब होता है जो आपका आइडेंटिफाइड होता है पहले से और आपके सभी लोग इस एक कॉमन गोल को अचीव करने के लिए वहाँ पे होते हैं, उसको यहाँ पे एक नाम दिया जाता है, उसको यही यहाँ पे पूछा गया है। आपको क्या बोलेंगे, ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, बिजनेस बोलते हैं, मैनेजमेंट बोलते हैं या डिपार्टमेंट बोलते हैं। तो ये आपका सही आंसर होगा ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन का क्या मतलब होता है, ऐसा ग्रुप, ऐसा ग्रुप जो आपका क्या है, एक तो आइडेंटिफाइड है, ठीक है ना, और दूसरी चीज़ वो सभी का गोल जो है कॉमन है, उसमें सभी एफर्ट्स कर रहे हैं अपनी तरफ से किस चीज़ के लिए, अटेनमेंट ऑफ द गोल्स, ठीक। Next question, workers on the basis of the capacity of an average worker functioning in the normal working condition is. यहाँ पे बोला गया है worker on the basis of capacity, average worker functioning in the normal working condition is. इसको क्या बोला जाता है, social task planning, specific task planning, not a planning या साइंटिफिक प्लानिंग। तो इसके केस में आंसर नंबर आपका बी सही हो जाता है, इसको बोलते हैं साइंटिफिक टास्क प्लानिंग।
Option number B. Next question है the first and the foremost function of management. यहाँ पे बोला गया है फर्स्ट फंक्शन आपका कौन सा होता है जो स्पेसिफिकली, अ, फर्स्ट में यहाँ पे हो किया जाता है। आपको पता चल गया होगा इसका प्लानिंग ही होता है आपका, सबसे पहले प्लानिंग की जाती है, उसके बाद ऑर्गेनाइजिंग आती है, फिर आपका डायरेक्टिंग आती है, फिर आपका कंट्रोलिंग आती है, फिर आपका कोऑर्डिनेटिंग आती है। तो इस तरह से ये फंक्शनिंग चलती है, प्लानिंग सबसे पहले आता है। Which organizational relationship gives a greater job satisfaction and result in the maximum production. यहाँ पे बोला गया है ये अलग-अलग आपको स्ट्रक्चर दिए हैं ऑर्गेनाइजेशन के, तो इस केस में आपसे बोला गया है कि कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर आपको क्या मिलता है, एक तो आपको जॉब सेटिस्फेक्शन मिलता है बहुत ज़्यादा वाला, और दूसरा मिलता है कि जो प्रोडक्शन है वो भी मैक्सिमम यहाँ पे होता है। क्या फॉर्मल होता है, इनफॉर्मल होता है, बिजनेस होता है, स्ट्रेटेजिक होता है। तो ये आपका इनफॉर्मल नेचर का होता है, क्योंकि इनफॉर्मल के अंदर बेसिकली होता क्या है, यहाँ पे कोई स्टैटिक रूल नहीं होता है, कोई प्री डिटरमाइंड आपकी हायरार्की नहीं होती है। इसके अंदर आप क्या करते हैं, इनफॉर्मली कम्युनिकेशन भी करते हैं और अपने वर्क भी यहाँ पे करते हैं। इसके अंदर होता क्या है, सभी को यहाँ पे सेटिस्फेक्शन भी होता है, क्योंकि किसी के अंदर यहाँ पे कोई स्पेसिफिक चीज़ नहीं है, तो इस केस में सब अपनी अपनी, अ, जो कैपेसिटी है उसके अनुसार यहाँ पे काम करेंगे, तो आपको जॉब सेटिस्फेक्शन भी मिलेगा और साथ में जो रिजल्ट है वो आपका मैक्सिमम प्रोडक्शन भी यहाँ पे प्रोवाइड करवाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस केस में सही बनता है। इसकी एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पे पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है the selection of the best alternative from many alternative, alternative is known as. यहाँ पे देखिए ये आपके अलग-अलग अल्टरनेटिव हैं, ठीक है ना। होता क्या है, पहले हम क्या करते हैं, अल्टरनेटिव देखते हैं अलग-अलग कि हमें कौन से किसी भी चीज़ में है, चाहे हम प्लानिंग कर रहे हैं, चाहे हम बजटिंग कर रहे हैं, किसी भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो उस केस में हम अलग-अलग अल्टरनेटिव अपने ढूंढते हैं और लास्ट में हम एक बेस्ट वन चूज करते हैं। ये हमारे अल्टरनेटिव है और इनमें से हम एक को हमें चूज करना है वो लास्ट में, तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, सिलेक्शन बोलते हैं, डिसीजन मेकिंग बोलेंगे, ऑर्गेनाइजिंग बोलेंगे, बजटिंग बोलेंगे। तो इसको बोलते हैं डिसीजन मेकिंग। यानी कि हमने क्या किया, चार हमारे पास, अ, अ, क्या थे, अल्टरनेटिव थे, उनमें से हमने एक को चूज कर लिया, यानी कि डिसाइड किया हमने और डिसीजन हमने यहाँ पे बनाया। तो इस केस में ऑप्शन नंबर बी आपका सही बनेगा। The selection of the best alternative from many alternative is known as decision making. Decision making in a process of the selecting the best among the different alternatives, ठीक है ना। चलिए next question, the decision which has long term impact on the business. अब यहाँ पे देखिए डिसीज-, ऐसे डिसीजंस होते हैं कुछ जो हमारे बिजनेस पे लॉन्ग टर्म का इम्पैक्ट डालते हैं, उनको क्या बोलते हैं, प्रोग्राम्ड बोलते हैं, नॉन प्रोग्राम्ड बोलते हैं, इंडिविजुअल बोलते हैं या नॉन इकोनॉमिक बोलेंगे। तो इसको बोलेंगे हमारा नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजन। देखिए प्रोग्राम्ड डिसीजन का क्या मतलब है कि जो आपके पहले से प्रोग्राम्ड है, यानी कि आपके एक तरह से फॉर्मल है, वो तो क्या है आपके जैसी आपने किया ऑब्लिगेशन आपकी पूरी हुई वो ख़त्म हुई, ठीक है ना। बट जो नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजन है इनका जो इम्पैक्ट होता है वो आपका लॉन्ग टर्म में रहता है, ठीक है।
The non programmed decision in management are concern with the unique और अनयूजुअल प्रॉब्लम। ये नई तरह की प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, ठीक है ना, जो अनयूजुअल होती है। They are encountered in very non frequent manner. ये नॉन फ्रिक्वेंट होते हैं, जैसे हमारे स्ट्रक्चर्ड में है उसमें तो क्या है, फ्रिक्वेंटली है ना सब चीज़ें। स्ट्रक्चर के अंदर तो हम ये भी लेके चलेंगे कि जो हमारे लॉसेज होने वाले हैं उनका भी हमें पता है, सब कुछ पता है, बट जो यूनिक है और जो फ्रिक्वेंट नॉन फ्रिक्वेंट है, ये नॉन फ्रिक्वेंटली होते हैं, कभी कभार ही होते हैं। These decisions are unstructured and non recurring and ill defined in nature, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक भी कर लें वीडियो को। ऑपरेशनल प्लानिंग इज डन। अब ऑपरेशनल प्लानिंग कहाँ पे किया जाता है, हाई लेवल पे किया जाता है, लोअर लेवल पे किया जाता है, सबॉर्डिनेट पे या वर्कर्स। देखिए ऑपरेशनल प्लानिंग का क्या मतलब है, जो बेसिकली वर्क की बात की गई है, जो आपके बेसिकली कहाँ पे किया जाता है, लोअर लेवल पे किया जाता है। और लोअर लेवल का क्या मतलब है, ऑप मतलब यहाँ पे जहाँ पे सुपरवाइजरी काम यहाँ पे किया जाता है। तो आपके हाई लेवल ऑफ मैनेजमेंट में सिर्फ जो पॉलिसीज हैं उनको बनाई जाती है और प्लानिंग यहाँ पे की जाती है। बट जो लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट है उसमें ऑपरेशनल प्लानिंग भी की जाती है। ऑपरेशनल प्लानिंग मतलब कैसे हमने इस काम को करना है, कैसे कौन कौन से हमने हायर करने हैं, अपने जो वर्कर्स हैं उनको हायर करने हैं, कितना हमने यहाँ पे खर्चा करना है, ये सब चीज़ें हमारे जो सुपरवाइज़र है वो यहाँ पे देखते हैं, जो मैनेजर्स हैं और सुपरवाइज़र हैं। मैनेजर्स बेसिकली मिडिल लेवल पे आ जाते हैं, बट नीचे जो आते हैं लास्ट जो आ, हमारे लोअर लेवल पे, उसमें आपके सुपरवाइजर्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, crisis decision is also known as. अब क्राइसिस डिसीजंस कौन से होते हैं? ग्रुप डिसीजन होते हैं, मेजर डिसीजन होते हैं, माइनर होते हैं या स्पॉट डिसीजन। देखिए क्राइस क्राइसिस डिसीजन आपके स्पॉट डिसीजंस होते हैं। बेसिकली ये ऐसे डिसीजंस होते हैं जो आपके अचानक से होते हैं, ठीक है, जो प्री प्लान्ड नहीं होते हैं। तो ये आपके एक तरह से ऑन the spot वाले डिसीजन होते हैं, इसलिए इनको क्राइसिस डिसीजन बोला जाता है। इसको पढ़ सकते हैं आप। Crisis decision is also known as spot decision. Crisis decision making, जिसको हम सी डी एम भी बोलते हैं, is challenging and prone to failure. Most C D M schemes are strong as certain aspect of the overall C D M process, but almost none are strong at all them. चलिए next question, the authority flows from top to bottom through the structure of an organisation is. यहाँ पे बोला गया है जो आपके टॉप लेवल से जो अथॉरिटी निकलती है आपके टॉप लेवल से आपके lower flow from top to bottom. Top to bottom का मतलब टॉप से लेके आपके नीचे लोअर लेवल तक जो आपकी अथॉरिटी का फ्लो से फ्लो बनता है उसको क्या बोलते हैं स्ट्रक्चर में। Acceptance of the authority theory, the formal authority theory होती है, द कॉम्पिटेंस अथॉरिटी थ्योरी होती है, द ऑर्गेनाइजेशनल ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी होती है। तो इस केस में ये आपका बी ऑप्शन सही बनता है, इसको बोला जाता है द फॉर्मल अथॉरिटी थ्योरी, क्योंकि इसके केस में जो स्ट्रक्चर होता है वो फॉर्मल होता है, आप सभी को पता है। जो आपके फ्लो होता है जो अपर लेवल मैनेजमेंट से लोअर लेवल मैनेजमेंट तक, वो आपका फॉर्मल नेचर का होता है। तो उस केस में जो अथॉरिटी बनेगी वो भी आपकी किसकी नेचर की होगी, फॉर्मल अथॉरिटी।
ऑप्शन नंबर बी सही बनेगा। The type of the authority is invested with the person by virtue of the office held by them. तो इसको क्या बोलते हैं यहाँ पे? The acceptance of authority theory बोलते हैं, द फॉर्मल अथॉरिटी थ्योरी बोलते हैं, द कॉम्पिटेंस थ्योरी बोलते हैं, द ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी बोलते हैं। इसके अंदर क्या पूछा गया है आपका कि जो आपकी अथॉरिटी होती है किसी भी पर्सन की उसके ऑफिस से ऑफिस से जो कनेक्टेड होती है, यानी कि आपकी जैसे ऑफिस है तो उसके अंदर आपके पास कुछ ना कुछ क्या होती है, अथॉरिटी होती है ना, उस ऑफिस को ऑपरेट करने की, उस ऑफिस के अंदर आपकी कुछ ना कुछ यहाँ पे पावर होती है, तो उसको क्या बोला जाता है ये आपसे पूछा गया है। तो इसका सही आंसर जो है आपका वो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, द कॉम्पिटेंस थ्योरी, यानी कि उसकी कॉम्पिटेंस है इस चीज़ के लिए कि वो ऑफिस उससे रिलेटेड है और ऑफिस में जितनी सारी चीज़ें हो रही हैं उसके लिए वो यहाँ पर रिलायबल होगा और उसी चीज़ की अथॉरिटी उसको यहाँ पे है। ऑप्शन नंबर सी बनेगा। The process whereby a manager shares his work and authority with with his subordinate. यहाँ पे बोला गया है एक ऐसी स्टाइल होती है, ये आपके स्टाइल्स हैं बेसिकली, इसके अंदर प्रोसेस है बेसिकली, ये प्रोसेस के अंदर आपसे बोला गया है मैनेजर क्या करता है, अपने वर्क को शेयर करता है, किसके साथ, अपने सबॉर्डिनेट के साथ, वर्क भी शेयर करता है और साथ में अथॉरिटी भी शेयर करता है। तो इसको क्या बोलेंगे, डिसेंट्रलाइजेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, डेलीगेशन बोलेंगे या डिसीजन मेकिंग बोलेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी सही बनता है इसके अंदर। इसको बोला जाता है डेलीगेशन। बेसिकली आप पढ़ते हैं डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी, इसका मतलब यही होता है कि जो आपने वर्क है वो अपने सबॉर्डिनेट में यहाँ पे दे देना। वर्क तो आपने दिया दिया, साथ में आपको अथॉरिटी भी देनी पड़ेगी ताकि वो काम को अच्छे से कर पाए। अगर आपको वर्क दे दिया गया बट अथॉरिटी आपको नहीं मिली तो वो काम आपका हो नहीं पाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस केस में सही बनता है, delegation. Delegation is one of the most important management skill. These logical rules and techniques will help you to delegate well. Help your manager when you are being delegated a task or a new responsibility. Delegation is two-way process. ठीक है ना, डेलीगेशन टू वे प्रोसेस क्यों है? क्योंकि डेलीगेशन तो आपका अपर से लोअर आए, बट अकाउंटेबिलिटी आपकी लोअर से अपर जाएगी, क्योंकि आप उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो, आपको अधिकार मिला है तो इसका मतलब ये है कि आपको काम करके भी दिखाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the orders, instructions and directions are delegated to a particular person specifically is known as. यहाँ पे बोला गया है जब आपके डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी जो जनरल हमने देखा ना, उसके केस में तो आपके सबॉर्डिनेट जितने हैं उनको आपने दे दिया, स्पेसिफिक किसी को नहीं दिया। बट ऐसा भी होता है कि आप क्या करते हो, किसी स्पेसिफिक पर्सन को डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी यहाँ पे प्रोवाइड कराते हो, उसको क्या बोलेंगे, जनरल डेलीगेशन बोलेंगे, फॉर्मल बोलते हैं, स्पेसिफिक बोलते हैं, इन, इनफॉर्मल बोलते हैं। उसको बोला जाता है स्पेसिफिक डेलीगेशन, जब हम स्पेसिफिक पर्सन को यहाँ पे डेलीगेट कर रहे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन एमबीओ का है। MBO was developed by, MBO किसने डेवलप्ड किया था? पीटर एफ ड्रकर ने, चेस्टर बर्नार्ड ने, फेयोल ने या नन ऑफ the above. तो ये किया था पीटर एफ ड्रकर ने। एमबीओ का फुल फॉर्म होता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स। आंसर है option number A. Next question, a manager needs three skills such as. यहाँ पे बोला गया है एक मैनेजर के अंदर बेसिक से तीन स्किल होने चाहिए। दो स्किल तो ऑलरेडी आपको बताए हैं, टेक्निकल होना चाहिए, ह्यूमन होना चाहिए और तीसरा क्या है, कंसेप्चुअल हो, प्रोसेस हो, एक्यूरेसी हो या नन ऑफ the above. तो ये है कॉन्सेप्चुअल का। प्रोसेस तो बेसिकली एक प्रोसेस हो गई, उसका क्या स्किल होना। दूसरा एक्यूरेसी ज़रूरी नहीं है किसी हर चीज़ में यहाँ पे एक्यूरेसी मिले, बट जो कॉन्सेप्चुअल है वो यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल नॉलेज उसके अंदर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the process of MBO start with. यहाँ पे जो मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव है वो कहाँ से स्टार्ट किया जाता है? सबसे पहला स्टेप इसमें क्या होता है? सेटिंग अप ऑफ ऑब्लिगेशन, फेट्रॉन प्लान होता है, रिव्यू होता है या ऑल ऑफ the above. तो ये सबसे पहला स्टेप होता है सेटिंग अप ऑब्लिगेशन। सबसे पहले ऑब्लिगेशन को सेट किया जाता है इसके अंदर, उसके बाद ही चीज़ों को आगे बढ़ाया जाता है। एमबीओ बेसिकली होता क्या है, इसके अंदर क्या होता है, जो आपके, अ, मैनेजर्स होते हैं वो अपने सबॉर्डिनेट को भी अपने प्लान में, प्लान में इंक्लूड करते हैं, या अपर लेवल पे अगर प्लानिंग चल रही है तो उसमें जो आपके लोअर लेवल के हैं या मिडिल लेवल के हैं उन लोगों को भी शामिल किया जाता है ताकि वो मोटिवेटेड रहें अपने गोल के लिए, ठीक है ना। उनको भी जो प्लानिंग है उसमें इंक्लूड किया जाएगा। बेसिकली होता क्या है, जैसे आपने, अ, जो आपके मैनेजर्स हैं उसने अगर प्लानिंग कर ली है उसके बाद वो बे-, सीधा सा अपने सबॉर्डिनेट को ऑर्डर देता है कि ऐसा करना है तो ऐसा करो, ठीक है ना, डायरेक्टली ऐसा कीजिए आप। तो उस केस में ये एमबीओ नहीं चलता। एमबीओ का मतलब है कि आपने जब प्लानिंग कर रहे हो तो उनकी भी राय आप ले रहे हो यहाँ पे। आफ्टर ऑल अगर आप फाइनली अगर डिसीजन आपको लेना है वो अलग बात है, डिसीजन जो भी लेगा फाइनल मैनेजर्स लेगा जो भी लेगा, बट एक तरह से पार्टिसिपेशन आपने कर लिया उनका, जो रूल्स, अ, जो आपने रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रहे हैं या कुछ भी बना रहे हैं तो उसमें पार्टिसिपेशन उनका हो गया, एक तरह का आपका मोटिवेशन का पार्ट होता है, इसलिए इसको एमबीओ बोला जाता है। Dash is concern with developing the employees in the present job. यहाँ पे बोला गया है कि जॉब में, जॉब के अंदर जब हम एम्प्लॉय का डेवलपमेंट करते हैं तो वो हमारा क्या होता है, मैन पावर प्लानिंग होती है, ऑन the job training होती है, जॉब डिस्क्रिप्शन होता है या नन ऑफ the above. अब यहाँ पे दो तरह की ट्रेनिंग देखने को मिलती है, एक आपकी ऑफ the job होती है, एक आपकी ऑन the job होती है। ऑफ the job का क्या मतलब है कि जॉब के अंदर आप नहीं हैं, आप कहीं और मतलब ट्रेनिंग ले रहे हैं जॉब से related. But on the job होता है जब आप जॉब में काम कर रहे हैं और वहीं पे आपको ट्रेनिंग मिल रही है, ठीक है ना। तो ये होता है आपका ऑन the job training, जहाँ पे आपके जॉब के साथ साथ आपकी ट्रेनिंग चलती है। इस केस में ऑप्शन नंबर बी आपका सही बनेगा। Shifting a trainee promote, sorry यहाँ पे बोला गया है shifting a trainee From one job to another job, यहाँ पे फ्रॉम वन कर लेना इसको, from one job to another one यहाँ पे बोला गया है जब आपको एक ट्रेनी को एक जॉब से दूसरे जॉब में आप शिफ्ट कर रहे हैं तो उसको, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? जॉब रोटेशन, जॉब प्लेइंग बोलते हैं, प्रोग्राम्ड लर्निंग बोलते हैं या नन ऑफ the above. इसको बोला जाता है जॉब रोटेशन। जब आप एम्प्लॉय को क्या कर रहे हैं, एक जॉब पे आपने कर लिया, उसकी फंक्शनिंग उसने देखी, उसके बाद दूसरी जॉब पे उसको भेजते हैं, उसकी फंक्शनिंग वो देखेगा, वहाँ से सीखेगा, उसके बाद तीसरे जॉब पे, ऐसे ही आप उसको रोटेट करते हैं ताकि वो सभी जो ऑर्गेनाइजेशन के फंक्शंस हैं उसको समझ सके, उसको देख सके। ये बेसिकली उसके लिए होता है जो ट्रेनी होते हैं बेसिक से। ऑप्शन नंबर ए इसमें सही बनता है। The staff are expert who provide advice to, यहाँ पे देखिए एक मैंने आपको पहले भी इसका कॉन्सेप्ट बताया हुआ था। होता क्या है, यहाँ पे आपके अलग-अलग फंक्शनिंग होती है, यानी कि अलग अलग आके फंक्शंस होते हैं और उस फंक्शंस के अंदर अलग-अलग आके मैनेजर्स होते हैं, ठीक है ना। मैनेजर्स हो गए तो ये आपका क्या फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन हो गया। ये कैसा हो गया फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि इसके अंदर आपने अलग-अलग जो फंक्शंस बनाए हैं उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पे अथॉरिटी भी दे रखी है। बट उसके बाद होता क्या है, कुछ यहाँ पे स्टाफ्स को नियुक्त किया जाता है। जैसे आपके एक ये फर्स्ट वाला डिपार्टमेंट है, इसके अंदर मैनेजर्स की जो हेल्प के लिए आप क्या करते हो, कुछ स्टाफ को अपॉइंट करते हो, यानी कि एक एक्सपर्ट को आपने अपॉइंट कर दिया। तो यहाँ पे ये क्या करता है, इसकी हेल्प करेगा, ये मैनेजर्स की हेल्प यहाँ पे बेसिकली करते हैं। तो हर एक डिपार्टमेंट जो हर एक फंक्शन है उसके डिपार्टमेंट में हर एक दो, एक एक दो दो एक्सपर्ट्स की यहाँ पे नियुक्ति कर दी जाती है, ठीक है ना। तो इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, वर्क, यहाँ पे एडवाइस, प्रोवाइड एडवाइस के लिए वर्कर्स, लाइन वर्कर्स होते हैं, लाइन ऑफिसर्स होते हैं, तो वो हमारे होते हैं लाइन ऑफिसर्स। लाइन ऑफिसर्स को ही यहाँ पे स्टाफ बोला जाता है, जिनको बेसिकली जो हमारे मैनेजर्स हैं उनकी हेल्प करने के लिए, उनके डिसीजन मेकिंग में हेल्प करने के लिए यहाँ पे अपॉइंट किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही बनेगा, line officers. The number of the subordinate that manager can manage is called. यहाँ पे बोला गया है जब एक मैनेजर्स है उसके अंडर कितने सबॉर्डिनेट हैं, उसको यहाँ पे क्या बोलेंगे, जितने ज़्यादा, कितने ज़्यादा वो यहाँ पे सबॉर्डिनेट को संभाल सकता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, कितना उसका जो है स्पैन है बेसिकली उसको बोल देंगे, तो स्पैन ऑफ मैनेजमेंट होता है यहाँ पे। स्पैन ऑफ मैनेजमेंट का क्या मतलब है कि अगर एक आपका क्या है सुपीरियर है, आपका एक मैनेजर्स है, तो उसके अंदर कितने लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, कितना उसका स्पैम है, स्पैन है यहाँ पे, कितना लोग उसके अंदर है, जैसे पचास है, सौ हैं, दो सौ हैं, तीन सौ हैं, चार सौ हैं, तो ये आपका स्पैन कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Authority is the right to give, यहाँ पे बोला गया अथॉरिटी क्या है आपका, किस चीज़ का राइट है, क्या देने का राइट है, पावर्स का, ऑर्डर का, रिस्पॉन्सिबिलिटी का या नन ऑफ the above. तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, ऑर्डर का, ठीक है ना। अथॉरिटी, अथॉरिटी किस चीज़ के लिए दी जाती है, ऑर्डर्स देने के लिए दी जाती है।
Next question, which among the following is a not a technique of T Q M. T Q M का फुल फॉर्म मैंने पहले भी आपको बताया था, इसका फुल फॉर्म होता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। तो टी क्यू एम कौन, कौन सा इसमें पार्ट नहीं है टी क्यू एम का? री इंजीनियरिंग, क्वालिटी मेजरमेंट, बेंच मार्किंग और या एम्पावरमेंट। देखिए यहाँ पे क्वालिटी मेजरमेंट आपका टी क्यू एम का पार्ट नहीं होता है, री इंजीनियरिंग आपका टी क्यू एम का पार्ट होता है, बेंच मार्किंग भी आपका होता है, एम्पावरमेंट भी होता है। ऑप्शन नंबर बी इस केस में सही बनेगा। बेसिकली मेजरमेंट का काम तो आपका एक कंट्रोलिंग का हो गया ना, आप मेजर कर रहे हैं उस चीज़ को, क्वालिटी कैसी है उस चीज़ को देख रहे हैं, तो ये आपका एक तरह से टी क्यू एम का पार्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the highest level need in the need hierarchy of Abraham Maslow. अब यहाँ पे जो ए एच मैस्लो थे ना, उन्होंने एक थ्योरी दी थी जिसको हम बोलते हैं नीड हायरार्की थ्योरी, जिसके अंदर पाँच नीड यहाँ पे अलग-अलग नीड्स थे, उसको एक आपका ट्रायंगुलर शेप में उन्होंने यहाँ पे व्यक्त किया था। जो आपकी सबसे पहले नीड होती है वो आपकी फिजियोलॉजिकल नीड होती है, उसके बाद आपकी सेफ्टी नीड होती है। तो इस तरह से आपकी अलग-अलग नीड्स यहाँ पे बोली गई थी। और आपसे क्वेश्चन में पूछा गया जो हाईएस्ट लेवल की नीड थी वो कौन सी थी? सेफ्टी नीड थी, बिलोंगिंगनेस नीड थी, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन या प्रेस्टीज। तो ये आपका सबसे हाईएस्ट थी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड, इसको मैंने यहाँ पे दिखाया भी हुआ है। देखिए यहाँ पे one two three four five needs हैं। सबसे पहले फिजियोलॉजिकल नीड होती है। फिजियोलॉजिकल नीड मतलब रोटी, कपड़ा और मकान, ठीक है। इसके अंदर सबसे बेसिक नीड होती है हमारी सब लोगों की। सेफ्टी नीड, सेफ्टी का मतलब हो गया पर्सनल सिक्योरिटी है, एम्प्लॉयमेंट की सेफ्टी है, जैसे आप नौकरी कर रहे हैं कहीं पे, सरकारी नौकरी इतनी पॉपुलर क्यों है? क्योंकि वहाँ पे क्या है, सेफ्टी है ना, एक रेगुलर इनकम की सेफ्टी है। क्योंकि प्राइवेट जॉब में कुछ पता थोड़ी है कि कब आपको, कब यहाँ पे रिसेशन आ जाए, कब आपके जॉब चले जाए, है ना। तो इस केस में यहाँ पे सेफ्टी नीड भी होती है और डिफरेंट डिफरेंट होती है। अपनी फैमिली की सेफ्टी है, अपनी हेल्थ की सेफ्टी है, अपनी पर्सनल सेफ्टी है, ठीक है ना, इसके प्रॉपर्टी की सेफ्टी है। तो ये सेकेंड में इन्होंने डिफाइन किया। थर्ड में था इनका लव एंड बिलोंगिंगनेस, यानी कि इन्होंने कहा कि आदमी जब दो नीड को पूरी कर लेता है, जैसे फिजियोलॉजिकल रोटी कपड़ा मकान मिल गया उसको, उसके बाद उसकी जो एक सेफ्टी है वो भी उसके पास है, तो उसके पास उसको लव और बिलोंगिंगनेस चाहिए, यानी कि उसको अफेक्शन चाहिए बेसिकली। और वो चाहता है कि अपने रिलेटिव्स के साथ रहे, अपने समाज में रहे, लोगों से उसको प्यार मिले, ठीक है ना, और लोग उससे बातचीत करें। तो ये आ जाता है आपका लव और बिलोंगिंगनेस में, जिसमें फ्रेंड आपके बनते हैं, इंटीमेसी होती है फैमिली या ये सब चीज़ें आपकी इसमें आ जाती हैं। उसके बाद आता है एस्टीम। एस्टीम का मतलब होता है कि जब ये तीन नीड, बेसिक सी नीड पूरी हो गई, उसके बाद आदमी चाहता है यार मैं भी समाज में कुछ करूँ, मेरी भी कहीं पे इज्जत हो, ठीक है। जैसे नेता लोग होते हैं ना हमारे देश में, बड़े चौड़े से चलते हैं, तो वो क्या चाहते हैं कि हमारी इज्जत हो, हमारे आगे पीछे कार्यकर्ता घूमे, तो वो हमारी एस्टीम की नीड होगी। उसके अंदर आप क्या रिकॉग्निशन आपको चाहते हो, कुछ नया करना चाहते हो, समाज में अपनी अलग से एक छवि बनाना चाहते हो। लास्ट में आपका आता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। बेसिकली इस नीड तक बहुत ही कम, एक या दो परसेंट लोग भी नहीं पहुंच पाते, जैसे आपके स्वामी विवेकानंद जी थे हमारे, ठीक है ना, वो वैसे, वैसे लोग इस नीड तक पहुंच पाते हैं, ठीक। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जहाँ पे हमें रियलाइज हो जाता है कि यार हमारी ज़िंदगी की वर्थ क्या है, ठीक है, हमने जन्म क्यों लिया है, हमारे लिए ये सब चीज़ें क्या हैं, जो हमारे लिए जो हम जो हम ये सब चीज़ें कर रहे हैं ये सब क्या है, मोह माया है एक तरह से, ठीक है। तो कभी-कभी आप लोगों के भी ख्याल आते होंगे मन में ऐसे बट हम उसको एक बार ख्याल आता है, दूसरे पल हम इसको भूल जाते हैं, हम उसको अप्लाई कर ही नहीं पाते हैं। ये हमारे लिए सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, राइट। तो आपकी ये हो गई need hierarchy theory of A H Maslow. इसका सही आंसर था option number C. Next question है which of the following is a financial incentive. इसमें से आपको बोला गया है कौन सा आपका फाइनेंशियल इंसेंटिव है। देखिए मोटिवेशन करने, मोटिवेट करने के लिए एम्प्लॉय को दो टाइप के इंसेंटिव दिए जाते हैं। एक आपका होता है फाइनेंशियल, दूसरा होता है इन जो नॉन फाइनेंशियल। फाइनेंशियल का क्या मतलब है, रुपये पैसे में आप इंसेंटिव दे रहे हो, ठीक है ना। जैसे आपने सैलरी, एक्स्ट्रा सैलरी दे दी उनको, ठीक, बोनस आपको दे दिया, तो ये आपके हो गए फाइनेंशियल। नॉन फाइनेंशियल के केस में आपके क्या होते हैं, यहाँ पे बोला गया है which of the following is a financial. तो फाइनेंशियल आपको ढूंढना है। प्रमोशन क्या फाइनेंशियल होता है, स्टॉक इंसेंटिव फाइनेंशियल होता है, जॉब सिक्योरिटी या एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन। देखिए प्रमोशन क्या है आपका नॉन फाइनेंशियल, इसके अंदर आपको कोई ज़्यादा, हाँ अगर आपकी सैलरी का इंक्रीमेंट होगा, बट जो आपका पोस्ट बढ़ रही है ना उसको प्रमोट किया जा रहा है, पोस्ट की बात की जा रही है, तो इसको प्रमोशन आपका जो है नॉन फाइनेंशियल है। स्टॉक इंसेंटिव आपका फाइनेंशियल नेचर का है, क्योंकि इसके अंदर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे शेयर्स आपको दिए जाएंगे, तो ये आपका फाइनेंशियल है। जॉब सिक्योरिटी आपका क्या है, सिक्योरिटी है, तो ये आपका नॉन फाइनेंशियल है। एम्प्लॉयज़ पार्टिसिपेशन भी नॉन फाइनेंशियल है, जो बेसिकली एमबीओ के केस में देखने को मिलता है। तो सही आंसर है option number B, stock incentive. इसको स्टॉक ऑप्शन भी बोला जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। Which of the, which among the following is not an element of the direction. इसमें से कौन सा एलिमेंट है जो आपके डायरेक्शन का पार्ट नहीं है। जैसे आपके मैनेजमेंट में अलग-अलग आपके क्या है फंक्शन है ना, अलग-अलग, जैसे आपके प्लानिंग है, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ठीक है। तो इसी तरह डायरेक्शन का कौन सा यहाँ पे पार्ट नहीं होता, मोटिवेशन, कम्युनिकेशन, डेलीगेशन या सुपरविजन। कम्युनिकेशन तो बिल्कुल होता है, सॉरी मोटिवेशन तो होता ही है, कम्युनिकेशन भी होता है, सुपरविजन तो होता ही होता है, तो कौन सा नहीं होता, ऑप्शन नंबर सी, डेलीगेशन इसका पार्ट नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी इस केस में सही बनता है। ये तीनों ही होते हैं, ठीक है, क्योंकि डायरेक्टिंग में हम क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, सुपरवाइज भी करते हैं। Which of the, which theory explain that there are two separate factor influence motivation. अब इसमें बोला गया है आपको ऐसी कौन सी थ्योरी है, बेसिकली ये आपकी थ्योरी है मोटिवेशन से रिलेटेड, तो कौन सी ऐसी थ्योरी है जिसके अंदर दो फैक्टर को इंक्लूड किया गया है, इन्फ्लु-, जो आपके इन्फ्लुएंस करते हैं motivation. Adam, Adams equity theory नहीं है ये। मैस्लो नीड हायरार्की, इसके अंदर दो फैक्टर कहाँ, हमने पांच फैक्-, पांच स्टेजेस जो देखी थी। हर्जबर्ग हाइजीन थ्योरी या McGregor X and Y theory, ये आपका है ऑप्शन नंबर सी। हर्जबर्ग की हाइजीन थ्योरी होती है, इसके अंदर आपके क्या होते हैं, दो फैक्टर आपको देखने को मिलते हैं। एक आपका होता है हाइजीन फैक्टर, दूसरा आपका होता है मोटिवेशन फैक्टर, ठीक है।
मोटिवेशन फैक्टर का क्या मतलब है आपका? मोटिवेशन फैक्टर का ये मतलब है जिससे आपकी कार्य करने की क्षमता यहाँ पे बढ़ेगी, ठीक है। मोटिवेशन फैक्टर में वो आएंगे जैसे आपके काम तो नॉर्मल चल ही रहा है, ठीक है, बट जो मोटिवेशन फैक्टर है वो काम की इफिशियंसी को इंक्रीज करेंगे। दूसरी side hygiene factor, hygiene factor वो फैक्टर होते हैं जिनकी अनुपस्थिति में, जो एब्सेंट हैं तो आप काम कर नहीं कर सकते हैं। जैसे आपकी वर्क इन्वायरमेंट है, अगर शोर शराबा है तो कैसे आप काम कर पाएंगे, ठीक है। उसके अलावा आपके जो वहाँ पे है पानी वानी या पीने का पानी नहीं है या इस तरह की कुछ जो चीज़ें हैं वो हाइजीन में आ जाती हैं। इसके ये इसका मतलब ये होता है कि आप इनके बिना काम नहीं कर पाओगे। बट जो मोटिवेशन फैक्टर है, मोटिवेशन फैक्टर बोलता है जो काम आप अभी एग्जिस्टिंग प्रेजेंट टाइम पे कर रहे थे, अगर आपको मोटिवेशनल फैक्टर मिलते हैं तो आप उससे ज़्यादा अधिक काम कर पाओगे। ये होता है आपका हर्जबर्ग हाइजीन थ्योरी। मैकग्रेगर के जो एक्स एंड वाई थ्योरी है इसका भी मतलब समझा देता हूँ। इसका मतलब एक्स का मतलब होता है कि आपके जो एम्प्लॉय हैं वो कामचोर होते हैं, इनके अकॉर्डिंग है, मेरे अकॉर्डिंग नहीं है। एक्स का मतलब ये होता है कि ये आपके एम्प्लॉयज़ हैं वो यहाँ पे बेसिकली कामचोर होते हैं और वो काम नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। तो उनको यहाँ पे कंट्रोल में रखने के लिए डांटना पीटना ज़रूरी है, ये बोलती है एक्स थ्योरी। वाई थ्योरी बोलती है कि हमारे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो पहले से ही मोटिवेटेड होते हैं काम करने के लिए, उनको ज़्यादा यहाँ पे प्रेशर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो वो बेसिक से अपना काम करते हैं, उनको बस डायरेक्शन देने की ज़रूरत होती है, ये वाई थ्योरी बोलती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका सही आंसर है Herzberg hygiene theory. Which leadership theory suggest that leaders are born not made. यहाँ पे बोला गया है एक ऐसी थ्योरी है जिसमें बोला गया लीडर्स जो होते हैं पैदा किए जाते हैं, वो आपके बनाए नहीं जाते। ये कौन सी थ्योरी होती है? ट्रेड थ्योरी होती है, situational theory, great man theory या बिहेवियरल थ्योरी। ये आपकी होती है ग्रेट मैन थ्योरी, ठीक है। ग्रेट मैन थ्योरी के अंदर क्या बोला जाता है, एक अजम्पशन लेके चला जाता है कि जो आपके लीडर्स होते हैं वो बॉर्न लीडर्स होते हैं, यानी कि जो उनके अंदर क्वालिटी आती है ना लीडर्स की, वो आपके पैदा होते ही निकल के आ जाने। जैसे कहते हैं ना, जो बचपन में ही देखा जाता है, कहते हैं ना क्वालिटी कोई भी चीज़ की, तो उसी बात के ये चलता है कि अगर कोई व्यक्ति है तो वो आपकी पैदा होती ही लीडरशिप की सिचुएशन, लीडरशिप को यहाँ पे एक्वायर कर सकता है। इसको बोलते हैं great man theory. Option number C इस केस में सही बनता है। Under which style of the leadership the leader completely delegate the authority to the subordinates. इसमें बोला गया है कौन सी ऐसी लीडरशिप स्टाइल है, ये अलग अलग लीडरशिप की स्टाइल्स हैं, इनमें से कौन सी ऐसी स्टाइल है जिसके अंदर जो लीडर होता है वो कंप्लीटली डेलीगेट कर देता है अपनी अथॉरिटी को सबऑर्डिनेट के बीच में, यानी कि आप अपने काम कीजिए, कंप्लीटली उनको छूट यहाँ पे देता है, अथॉरिटी को दे देता है कि अपने अकॉर्डिंग आप काम करो। इसको क्या बोलते हैं? Free rein style leadership, paternalist leadership बोलते हैं, या पार्टिसिपेटिव लीडरशिप बोलते हैं, अथॉरिटेटिव लीडरशिप बोलते हैं। इसको बोलते हैं पार्टिसिपेटिव लीडरशिप, यानी कि इसमें आप क्या करते हो, अपने जो सबॉर्डिनेट हैं उनको आप यहाँ पे फ्रीली फ्री कर देते हो कि आप अपने अकॉर्डिंग काम करो, और उसके साथ ही आप यहाँ पे अथॉरिटी भी उनको देते हो कि अगर आपको काम रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है तो अथॉरिटी भी आपको दी जानी चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अकाउंटेबिलिटी मीन्स, अकाउंटेबिलिटी आपका क्या होता है? डेलीगेशन होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, अथॉरिटी होता है या आंसरेबिलिटी होता है। तो ये आपका होता है आंसरेबिलिटी। बेसिकली जो अकाउंटेबिलिटी होती है वो आपके लोअर लेवल से या मिडिल लेवल से अपर लेवल पे होती है, क्योंकि आपकी अकाउंटेबिलिटी है मैनेज जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है उसको रिपोर्ट करना आपकी अकाउंटेबिलिटी है, ठीक है। तो इसलिए ये आंसरेबिलिटी होती है, यानी कि आपको आंसर देना है आपने, उन्होंने आपको क्या कर रखा है, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी कर रखा है, आपको सारी अथॉरिटी आपको दे रखी है, बट काम करके उसका आंसर क्या आउटकम निकला, क्या आपने अचीव किया, वो आपको आंसर करना है अपने जो अब अब आपके हैं उनको। तो ये इसको बोलते हैं आंसरेबिलिटी। ऑप्शन नंबर डी इस केस में सही बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ये सी एस आर आपके उसमें है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो उसके क्वेश्चंस मैंने इसमें लिए हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से मतलब है सेम एज लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, broader than legal responsibility, narrower than legal responsibility. देखिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका ब्रॉडर सेंस में यूज किया जाता है, लीगल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपका छोटे सेंस में। लीगल का मतलब होगा कि आप जो कंप्लाइंसेज हैं, लीगल कंप्लाइंसेज हैं, उनका यहाँ पे अच्छे से यूज कर रहे हैं अपने बिजनेस के अंदर, ठीक है। बट जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके फिनोमेना थोड़ा सा आपका बड़ा होता है, इसके अंदर आपको अपनी सोसाइटी के प्रति जिम्मेदार होना पड़ता है, यानी कि आप अपने सोसाइटी को किसी प्रकार का कोई हार्म ना करें, ये आपका होता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the four type of the social responsibility include. यहाँ पे फोर टाइप की आपका सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अंदर कौन सी आपकी है? पहला ऑप्शन आपका है लीगल, फिलेंथ्रोपिक है, इकोनॉमिक है, एथिकल है। बी आपका है ethical, moral, social, economic, philanthropic, justice, economic, ethical, legal, moral, ethical या इकोनॉमिक। ऑप्शन नंबर ए इस केस में सही बनता है। लीगल होता है, फिलेंथ्रोपिक होता है, इकोनॉमिक होता है और एथिकल होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, L P E E, L P E E, इसको याद रखना है, legal, philanthropic, economic and ethical. The dash dimension of the social responsibility refers to a business societal contribution of time, money and other resources. यहाँ पे बोला गया है आप जब अपने किसी बिजनेस की जो सोसाइटल कंट्रीब्यूशन है, किसी बिजनेस का, जब कोई बिजनेस अपनी सोसाइटी के लिए, अपने समाज के लिए क्या करता है, टाइम का कंट्रीब्यूशन करता है, मनी का करता है या अदर रिसोर्सेज का करता है, तो इसको क्या बोलेंगे? एथिकल बोलते हैं, फिलेंथ्रोपिक बोलते हैं, वॉलंटरिज्म बोलते हैं या आपका स्ट्रेटेजिक बोलते हैं। ये होता है आपका फिलेंथ्रोपिक के केस में। इसके अंदर कोई बिजनेस अपने समाज के लिए, अपनी जो सोसाइटी है उसके लिए क्या कर कंट्रीब्यूट करता है, टाइम कंट्रीब्यूट करता है, बेसिकली कोई डेवलपमेंट का काम करना है उसके लिए, मनी कंट्रीब्यूट करता है कोई आपके वेलफेयर के काम होने उसके लिए, या अदर रिसोर्सेज का यहाँ पे कंट्रीब्यूशन करता है, तो इसको बोलते हैं philanthropic. Option number B.
नेक्स्ट क्वेश्चन है द कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिसको हम सी एस आर बोलते हैं, does relate most to the following except. यहाँ पे बोला गया है जो आपकी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपके रिलेट करती है इन चीज़ों से एक्सेप्ट वन, यानी कि एक को छोड़ के। किससे? Ethical conduct, environmental practice, employee satisfaction या कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट। इसके अंदर आपका एम्प्लॉय सेटिस्फैक्शन नहीं आएगा क्योंकि ये आपका बिजनेस का पार्ट है, ये आपका सोसाइटी से रिलेटेड थोड़ी है। एथिकल कंडक्ट का मतलब क्या है कि आप कुछ गलत ना कर रहे हो, आपका एथिक्स मतलब मूल्य जिसको बोलते हैं उसके अंदर इंक्लूड होते हैं आपके, ये आपका C S R, C S R का पार्ट है। इन्वायरमेंटल प्रैक्टिस बिल्कुल आपको, अगर आपने अपने सोसाइटी को हार्म नहीं कर रहे हैं, आप कोई ऐसी प्रैक्टिस नहीं कर रहे जिससे आपका जो हमारा इन्वायरमेंट है उसमें डिग्रेडेशन हो रहा है, है ना, तो ऐसी एक्टिविटी को हमको अवॉइड करना चाहिए। आजकल आप भी देख रहे हैं कि आपके जो आपको, अ, जैसे बाइक्स हैं, बाइक्स भी आपके क्या हैं, एक तरह से इको फ्रेंडली बाइक्स आ गई हैं, इलेक्ट्रिक बाइक्स आ रही है। तो इसका रीज़न क्या है कि आप अपने जो सोसाइटी है उसमें यहाँ पे जो पोल्यूशन है उसको देखते हुए ये सब चीज़ें की जा रही है, उसको कम करने के लिए। तो इको फ्रेंडली चीज़ें हम करें तो ये आ गया इन्वायरमेंटल प्रैक्टिस के अंदर। कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब है कि आप अपने जो समाज में हमारी कम्युनिटी है उसमें कुछ ना कुछ आप कंट्रीब्यूट करें। जैसे आपकी कोई बैकवर्ड कम्युनिटी है उसके अंदर आप उनको अपग्रेड करने के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आप, तो इस तरह की चीज़ें भी आपकी सी एस आर का पार्ट होती हैं, except employee satisfaction. Employee satisfaction basically H R M के अंदर हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, where an organisation takes into account the effect its strategic decisions have on society, this is known as. यहाँ पे बोला गया है कि किसी बिजनेस के अंदर, किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब हम देखते हैं डिसीजन हमके रिलेटेड होते हैं किससे, हमारी सोसाइटी से, जो हमारे स्ट्रेटेजिक डिसीजन होते हैं वो सोसाइटी से रिलेटेड होते हैं, तो हमारे सोसाइटी से रिलेटेड डिसीजंस को हम क्या बोलते हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस बोलते हैं, बिजनेस पॉलिसी बोलते हैं, बिजनेस एथिक्स बोलते हैं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बोलते हैं। ये आपका होता है option number D, C S R, corporate social responsibility इसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, C S R include all these except. यहाँ पे बोला गया सी एस आर के अंदर सब कुछ इंक्लूड किया जाता है एक को छोड़ के। इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी, एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी या पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इन चारों में से कौन सा छोड़ सकते हैं हम, वो है हमारा पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्योंकि इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी का क्या मतलब है कि आप इकोनॉमिकली के लिए यहाँ पे काम कर रहे हो, जैसे आपने कहा कि आपने कोई प्रोडक्ट बनाया तो इतना महंगा ना हो कि आपके जो एम्प्लॉय जो कस्टमर हैं वो परचेज ही ना कर पाए, हमारी जो कम्युनिटी जो सोसाइटी है उसके काम ही ना आए, ठीक है ना। लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब आप जो कर रहे हैं लीगल कंप्लाइंसेज जो है उनका पूरे तरीके से आप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उनको तोड़ नहीं रहे हैं रूल्स को, जो गवर्नमेंट के रूल्स बने हैं, रेगुलेशंस बने हैं उनके लिए। एथिकल मैंने आपको बताई दी, जो मूल आपके हैं, मूल्य हैं, सामाजिक मूल्य जो है हमारे, उनका आप यहाँ पे पालन कर रहे हैं, बट पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे सी एस आर के अंदर इंक्लूड नहीं होती है, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ओ ई सी डी किसके लिए स्टैंड करता है आपका? ये अलग अलग ऑप्शंस आपको दिए हैं, मैं सीधा इसका आंसर बता देता हूँ आपको। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी में organisation for economic cooperation and development, इसका फुल फॉर्म होता है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ है ये organisation for economic cooperation and development, जिसके ओ ई सी डी का फुल फॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to section 135 of the companies act 2013, क्या बोला गया है? It is mandatory to constitute a C S R committee for every company having net worth of rupees इतना। अब यहाँ पे बोला गया है कि देखिए जो कंपनीज एक्ट 2013 में 135 आपका सेक्शन है, उसके अंदर बोला गया कि एक तीन चीज़ों में इसको कैटेगराइज किया गया। एक तो आपका वेल्थ के अंदर नेट, नेट वेल्थ आपकी कितनी है, दूसरा आपका नेट प्रॉफिट कितना है, तीसरा आपका बोला था नेट टर्नओवर कितना है। तीन चीज़ें इसके अंदर बोली गई है, ठीक है ना। तीनों में कैटेगराइज किया गया है, तीनों की अलग अलग लिमिट बताई गई है, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर वो आप रूल को, आप लिमिट को एक्सीड करते हो तो उसके लिए आपको कमेटी बनानी पड़ेगी। जो सी एस आर कमेटी है उसको बनाना कंपलसरी है। उसके बाद कुछ परसेंट, कुछ परसेंट आपको तीनों केसेज में अलग अलग है परसेंटेज टोटल का, उसका आपको यहाँ पे कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा समाज के लिए, कामों के लिए, यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए। उसके सारे क्वेश्चन अभी डाले हुए हैं मैंने, बस अभी इतना समझ लो कि सी एस आर कमेटी बनाने के लिए आपके पास कितनी नेटवर्थ होनी चाहिए कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग। 100 करोड़, 500 करोड़, 200 करोड़ तो 400 करोड़, ये आपका है 500 करोड़। आपके पास 500 करोड़ नेटवर्थ होनी चाहिए अपनी जो कमेटी है सी एस आर कमेटी, उसको यहाँ पे फॉर्म करने के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इस केस में सही बनता है। नेक्स्ट देखिए अब, अब यहाँ पे सेम क्वेश्चन है बट यहाँ पे चेंज क्या किया गया है, आपके टर्नओवर की बात करी गई है। मैंने कहा ना तीन फॉर्म में किया गया, एक और क्वेश्चन अभी और आएगा। पहले हमने बात करी है नेटवर्थ की, अब बात करें टर्नओवर की। नेटवर्थ के केस में 500 करोड़, टर्नओवर के केस में 1000 करोड़, याद कर लेना 1000 करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका 1000 करोड़। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन सेम है, इस केस में आपको क्या बोला गया है, प्रॉफिट की बात करी गई है, नेट प्रॉफिट कितना होना चाहिए आपका, 5 करोड़, 10 करोड़, 1 करोड़, 20 करोड़, ये है 5 करोड़। अब तीनों को मैं एक बार समझा दूं, तीनों के केस में देखिए सी एस आर कमेटी के केस में सबसे पहले बात करते हैं नेट वर्थ की। नेट वर्थ कितनी होनी चाहिए आपके पास, ये होगी आपके पास 500 करोड़, राइट। दूसरा बात करते हैं टर्नओवर की, नेट टर्नओवर आपके पास कितना होना चाहिए, 1000 करोड़ का। तीसरा बात करते हैं किसकी, नेट प्रॉफिट की। नेट प्रॉफिट कितना होना चाहिए, 5 करोड़ का नेट प्रॉफिट होना चाहिए। ये तीनों चीज़ें आप याद कर लेना, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब, ये आपका हो गया five crore. As per the Companies Act 2013, every company on which CSR is applicable should spend in every financial year at least dash percentage of the average net profit made during the three immediate preceding financial year. यहाँ पे बोला गया है कि देखिए जब भी कंपनी क्या करती है सी एस आर उस पर एप्लीकेबल हो गया, ठीक है ना। सी एस आर एप्लीकेबल हुआ या नहीं कब देखेंगे, जब हमने प्रीवियस तीन कंडीशंस देखी थी उनमें से आपकी फुलफिल हो जाएंगे तीनों कंडीशन, तो हम क्या करेंगे उसमें, उस केस में सी एस आर आप पे, आपकी कंपनी पे एप्लीकेबल होगा और उसके केस में आपको अपनी जो प्रॉफिट है, ठीक है ना, आपको अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा हर साल कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा सी एस आर के लिए, यानी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में आपको कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, ठीक। तो कितना प्रॉफिट आपको देना पड़ेगा, कितना परसेंट, पाँच परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट या चार परसेंट। और इसकी जो वो है आपका टाइम पीरियड है वो भी दिया गया है, made during three immediate preceding financial year, हर साल, और थ्री जो तीन साल हैं आपके वो प्रीसीडिंग तीन साल भी होने चाहिए। तो इस केस में आपके जो है वो दो परसेंट का यहाँ पे कंसिडर किया गया है रेट, यानी कि दो परसेंट आप यहाँ पे खर्च करेंगे सी एस आर के रूप में, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में, ठीक है। दोबारा पढ़ लो क्वेश्चन को। As per the Companies Act 2013, every company on which CSR is applicable should spend in every financial year at least 2%, यहाँ पे 2 पर देते हैं, 2% of the average net profit, ठीक है, average net profit made during the three immediate preceding financial year, ठीक है, मतलब तीन प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में जितना भी आपने प्रॉफिट अर्न किया, एवरेज प्रॉफिट उसका निकाला जाएगा तीनों साल का, और उसका कितना परसेंट आपको करना है करंट फाइनेंशियल ईयर में, टू परसेंट आपको यहाँ पे खर्च करना पड़ेगा सी एस आर के रूप में, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में, ठीक है। सो गाइज ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस जो आपके बिजनेस मैनेजमेंट से रिलेटेड थे। इसके अंदर सी एस आर का भी टॉपिक आपका इंक्लूडेड है, वो भी मैंने करवा दिया। इसके अंदर यही क्वेश्चन बनते हैं बेसिकली, ये आपके यूजीसी नेट के लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है ना, छोटे मोटे मत समझना, ये क्वेश्चन नेट के एग्जाम में भी पूछे गए थे। तो मैंने सोचा कि इन, इनकी जो आपको नॉलेज होनी चाहिए, अगर ये आ गए आपको तो वो छोटे मोटे क्वेश्चन तो आप आइडिया लगा के ही कर सकते हैं। तो फैक्ट पे अगर क्वेश्चन आ गया तो उसका अगर पता है तो ही आपका सही बनेगा, नहीं तो फिर गलत ही होना है। बाकी जो तुक्के लगाने वाले क्वेश्चंस हैं उनकी तो बात ही कुछ और है। सो I hope आपने इसमें कुछ नया सीखा होगा। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना कमेंट करके, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। ऐसी वीडियो आपको आते रहने वाली हैं और आपको टाइम पे टाइम मिल जाएंगी वीडियोस। और जो डेट है एग्जामिनेशन की उससे परेशान नहीं होना है, अपनी तैयारी को आप अपने फ्लो में कीजिए। जब भी डेट अनाउंस होगी, आज या कल में आपका एडमिट कार्ड रिलीज होने की संभावना है, तो मैं आपको पहले यहाँ पे बता दूंगा और एग्ज़ाम होना है ये मान के आप तैयारी कीजिए। So thank you so much for watching, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care.